StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studyiq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही जरूरी विषय पर चर्चा करने वाले हैं, which is connected to Indian polity. अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो ये डिस्कशन आपके लिए बहुत जरूरी है। मैं कहूंगा from prelims perspective, from mains perspective, even from the interview perspective. In fact ये जो चर्चा होगी ये एक थॉट बिल्डिंग डिस्कशन बन सकती है आप सभी के लिए जो भी UPSC सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग डिस्कशन शुरुआत करने वाले हैं एक सवाल के साथ। सवाल है ये, Do you think there is a need to revisit the seventh schedule of Indian Constitution to improve center-state relations? तो अभी तक आपने अनुमान लिया, लगा लिया होगा कि हमारा डिस्कशन होने वाला है Centre-State रिलेशन के बारे में। Seventh Schedule होपफुली सभी को पता है। Seventh Schedule में आपके तीन लिस्ट मिलते हैं, है ना, central list, state list, concurrent list. और आपसे सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या जरूरत है Seventh Schedule को रिविजिट करने की, यानी Seventh Schedule में बदलाव लाने की जरूरत है क्या हमारे देश में Centre-State रिलेशंस को इंप्रूव कराने में? तो इस सवाल के प्रति जवाब जरूर सोचिएगा, यस या नो, व्हाटएवर यू डिसाइड। थोड़ा सा जस्टिफिकेशन तो जरूर बनता है, तो इन द मीन टाइम आप आंसर सोचिएगा। बट अभी तक आपके दिमाग में सवाल ये भी आ रहा होगा, सर इसके बारे में हम लोग डिस्कशन क्यों कर रहे हैं, why are we discussing about this, why why this particular question, any specific thing about current affairs? देखिए ये डिस्कशन हमारी इसलिए हो रही है क्योंकि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है, ठीक है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिपोर्ट वर्किंग सीरीज है ईएसीपीएम की। आप जानते हैं ईएसीपीएम क्या है, economic advisory council to prime minister's office है। इन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश की और उस रिपोर्ट का नाम है enumeration of legislative powers in India, और यहां पे इन्होंने किया है an appraisal of the seventh schedule of Indian constitution. तो मैं कहूंगा इस रिपोर्ट में से आपको काफी अच्छी इनपुट्स मिलेगी कि क्या हमें बदलाव करने की जरूरत है Seventh Schedule में। और ये रिपोर्ट दी है economic advisory council to the prime minister of India ने। इनफैक्ट मैं तो कहूंगा जो भी UPSC सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स हैं उन्हें रिपोर्ट जरूर पढ़नी चाहिए। मुझे तो बड़ी पसंद आई, हार्डली पचास पन्नों की रिपोर्ट है, काफी अच्छे इनपुट्स यहाँ पे दिए हुए। इनफैक्ट आपको इस पर्टिकुलर डिस्कशन में इस रिपोर्ट की सारी जिस्ट मिल जाएगी। ऑलराइट, तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सवाल के ऊपर और जानते हैं कि क्या Seventh Schedule में बदलाव लाने की जरूरत है, और अगर लाने की जरूरत है तो क्या बदलाव लाने की जरूरत है। सबसे पहले बात भी करेंगे कि Seventh Schedule है क्या, ये सारी चीजें हम लोग जानेंगे। Let us begin, but before that ये ईएसीपीएम क्या है, जस्ट थोड़ा सा इंफॉर्मेशन आपके लिए। EAC PM is economic advisory council to the prime minister of India. हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, उनकी उन्हें इकोनॉमिक मैटर्स के ऊपर एडवाइस करने के लिए, सजेशंस देने के लिए काउंसिल बनी हुई है, इंडिपेंडेंट बॉडी है ये। और इस काउंसिल के मेंबर्स है बिबेक देबरॉय, राकेश मोहन जी है, संजीव सान्याल जी है, बहुत सारे लोग इसमें मेंबर्स हैं, ठीक है। तो ये prime minister, prime minister office को इकोनॉमिक मैटर्स के ऊपर एडवाइस करते हैं, ठीक है। तो ये है ईएसीपीएम, इन्होंने वो रिपोर्ट जारी की। अब रिपोर्ट किस टॉपिक पे है मैंने आपको बताया, रिपोर्ट है Seventh Schedule के बारे में। अब कॉन्स्टिट्यूशन में जो Seventh Schedule है, it talks about centre state relations, right. Seventh schedule में तीन लिस्ट है। इनफैक्ट अगर आप शेड्यूल्स की बात करो, मैं तो कहूंगा एग्जाम के दृष्टिकोण से आपको हमारे संविधान में कितने शेड्यूल है, हमारे संविधान में बारह शेड्यूल है, तो थोड़ा सा ध्यान रहना चाहिए। जैसे Seventh Schedule होना क्लिक हो जाना चाहिए। जैसे फर्स्ट शेड्यूल में क्या है, फर्स्ट शेड्यूल में इंडिया के बारे में, इंडिया एंड यूनियन के बारे में आपको इंडिया, इंडिया क्या है, टेरिटरी क्या होती है, कितने States है उसके बारे में जानकारी है। दूसरे शेड्यूल में आपको अलाउंसेस की बात की हुई है, salary, allowances, emoluments of some constitutional office holders, right. तीसरे शेड्यूल में आपको ओथ मिलेंगे, शपथ, तो उसमें यह भी ध्यान रखना है कि किन किन लोगों की शपथ वहां पे दी हुई है, ये भी थोड़ा सा नोट करना पड़ेगा। Fourth schedule council of states, यानी कि राज्यसभा की कंपोजिशन क्या होगी, तो इसीलिए हम लोग हमेशा कहते हैं जब भी हम लोग नया राज्य ऐड करते हैं या फिर डिलीट करते हैं या फिर कुछ बाइफर्केट ट्राइफर्केट करेंगे तो शेड्यूल वन और शेड्यूल फोर दोनों में भी ऑटोमेटिकली एडिटिंग हो जाएगी, है ना। शेड्यूल फाइव और सिक्स आसान है। शेड्यूल फाइव ट्राइबल एरिया से जुड़ा हुआ है throughout India, schedule six tribal area से जुड़ा हुआ है specially in A T double M, Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram. Schedule seven जिसके बारे में हमारी चर्चा चल रही है। शेड्यूल एट में आपको भाषा के बारे में चीजें मिलेंगी। शेड्यूल नाइन ब्लैक होल है Indian Constitution का। शेड्यूल नाइन में अगर कोई आप लॉ डाल दोगे that would become immune from judicial review, but अभी नहीं है। केशवानंद भारती जजमेंट के बाद that is judicially reviewable, ये हम लोग जानते हैं। शेड्यूल टेन बहुत जरूरी है, अमेंडमेंट से आया था, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, it is anti defection law, provisions of anti defection law can be seen in schedule ten. ग्यारह और बारह उन्नीस सौ बानवे में आए थे, नाइनटी टू नाइनटी थ्री में। पंचायत से जुड़ा हुआ एक शेड्यूल है शेड्यूल इलेवन, म्युनिसिपैलिटी से जुड़ा हुआ एक शेड्यूल है शेड्यूल ट्वेल्व। तो ये बारह शेड्यूल से, उसमें से Seventh Schedule के बारे में हमारे डिस्कशन चल रही है। अब Seventh Schedule में आप जानते हैं कि तीन लिस्ट है। यूनियन की लिस्ट है, यानी कि केंद्र सरकार इन लिस्ट के जो आइटम्स होंगे उसके ऊपर लॉ बना सकते हैं। State list बनी हुई, यानी कि जो राज्य है वो इस पर्टिकुलर लिस्ट में जो भी आइटम्स है उसके ऊपर अपने लॉ बना सकते हैं। और तीसरी लिस्ट है Concurrent list, यानी कि यहां पे केंद्र सरकार भी बना सकती है, राज्य सरकार भी बना सकती है, राइट, दोनों भी बना सकते हैं। तो ये हमारा सेटअप है, ठीक है, Seventh Schedule में। अब हमें जानने की जरूरत है कि Seventh Schedule इवॉल्व कैसे हुआ। देखिए Seventh Schedule का अगर हम लोग हिस्ट्री देखें, हमारा जो पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है, मैं कहूंगा ब्रिटिश से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है, क्योंकि ब्रिटिश कॉलोनाइजर्स थे, ब्रिटिश अपेरेंटली ब्रिटिश ने रूल ऑफ लॉ लाया इंडिया में, बहुत सारी चीजें हमें दी, <laughs> राइट, सरकास्टिकली बता रहा हूं मैं, बट नॉनदलेस जैसे इसकी जो एवोल्यूशन हुई legal evolution, it starts with Indian Council Act 1861। अब 1861 में कोई लिस्ट नहीं थी, कोई लिस्ट नहीं थी, लेकिन पहली बार इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861 के तहत क्या बना, प्रोविंशियल काउंसिल्स बनी। यानी कि हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में हुआ क्या, एक केंद्र सरकार आई, यानी कि सेंट्रल लेवल, सेंट्रल गवर्नमेंट थी, और उसके नीचे आपको अलग-अलग प्रोविंसेस में प्रोविंशियल काउंसिल्स भी सेटअप की गई, प्रोविंशियल गवर्नमेंट शुरू हुई। और प्रोविंशियल गवर्नमेंट को धीरे-धीरे पावर कैसे मिलना शुरू हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में, जिसको हम लोग मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहते हैं, उसके अंदर पहली बार, पहली बार विभाजीकरण हुआ कि भैया जो केंद्रीय काउंसिल है, यानी कि जिसको हम लोग संसद कह सकते हैं, ब्रिटिश टाइम की जो संसद थी, उसके कुछ सब्जेक्ट्स थे और प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे, इन्हें हम लोगों ने लिस्ट किया, बोथ वर एन्यूमरेटेड। ठीक है, अब उसके बाद आप जानते हैं कि इंडियंस को चैलेंज दिया गया, अपने संविधान बनाओ, तो नेहरू रिपोर्ट आई। नेहरू रिपोर्ट ने भी दो ही लिस्ट रखे थे, दो लिस्ट रखे जहां पे इन्होंने ज्यादा से ज्यादा सब्जेक्ट प्रोविंशियल लिस्ट में डाले थे। तो कम सब्जेक्ट्स थे सेंट्रल लिस्ट में, ज्यादा सब्जेक्ट्स थे प्रोविंशियल लिस्ट में। ऑफकोर्स प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दे, इस तरह की रिपोर्ट थी नेहरू रिपोर्ट। ऑलराइट, इसके अलावा 1935 वो एक्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, जिसने फाइनली डिसाइड किया कि तीन लिस्ट बनेगी, फेडरल लिस्ट बनेगी, प्रोविंशियल लिस्ट बनेगी, Concurrent list बनेगी। लेकिन यहां पे ध्यान रखना है, यहां पे जो रेसिड्यूरी पावर थी, रेसिडुअरी पावर यानी कि इन लिस्ट से परे अगर कोई दूसरा सब्जेक्ट है तो वहां पे पावर या फिर अधिकार होगा गवर्नर जनरल का। लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद हम लोगों ने इन लिस्ट को तो कंटिन्यू किया, आपको ध्यान रखना है, हम लोगों ने सेंट्रल लिस्ट, State list और Concurrent list तीनों कंटिन्यू किए हैं, लेकिन रेसिड्यूरी पावर अभी फिलहाल सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ है। तो कुछ इस तरह का इतिहास रहा है लिस्ट्स का। अब लिस्ट बनानी चाहिए क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि इंडिया एक फेडरल सेटअप है, इंडिया एक फेडरलिज्म है। फेडरलिज्म का मतलब क्या है? डिवीजन ऑफ पावर होना चाहिए, केंद्र सरकार के अपने पावर, राज्य सरकारों के अपने पावर। संविधान में ही ये डिफाइंड है। शेड्यूल 7 में दोनों, दोनों के पावर्स और दोनों के आइटम्स डिवाइडेड है कि आप भैया इन लिस्ट के ऊपर काम कर सकते हो, आप इस लिस्ट के ऊपर काम कर सकते हो, based on the job, basically principle of subsidiarity. तो ये इसका इतिहास है। और अगर हम लोग बात करें इंडिपेंडेंस के बाद, हम लोग जानते हैं कि Centre की तरफ एक बहुत बड़ा स्वे है, पावर डिस्पैरिटी है। अगर हम लोग बात करें Centre स्टेट रिलेशंस की, तो आप बात कर सकते हो एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस की, लेजिस्लेटिव रिलेशंस की, फाइनेंशियल रिलेशंस की। In any aspect centre has got more and more powers, और this comes under the domain of legislative powers. और हम लोग जानते हैं जो सेंट्रल लिस्ट है, जिसको हम लोग Union list या फिर सेंट्रल लिस्ट कहते हैं, उसके अंदर 100 आइटम है, राइट। जो Concurrent list है उसके अंदर 52 आइटम है, ओरिजिनली 47 थे। इसके अंदर 66 आइटम्स है, लेकिन आज 61 है, क्योंकि कुछ ट्रांसफर हो चुके हैं कंकरेंट में, ये हमें पता है, राइट, दिस वी नो। जैसे कि wild life, education, administration of weight वगैरह कुछ कुछ ट्रांसफर हुए हैं to the concurrent list, alright, this we know. यहाँ पे भी आपको समझ में आ रहा होगा कि पावर स्वे कितना ज्यादा है सेंट्रल की तरफ, क्योंकि Centre के पास सबसे पहले बहुत ज्यादा सब्जेक्ट्स हैं।
यानी कि राज्यों से भी ज्यादा सब्जेक्ट है केंद्र सरकार के पास। एक तो पावर डिस्पैरिटी हुई ये। अब दूसरी पावर डिस्पैरिटी हुई कि हमारे संविधान में ही कुछ इस तरह से डिफाइन किया गया है कि लेजिस्लेटिव पावर केंद्र सरकार को ज्यादा से ज्यादा दिया गया है। जैसे आर्टिकल 248, 248 में कहा क्या गया है कि अगर इन लिस्ट्स के परे, यानी कि central list, state list, concurrent list के बाहर कोई भी आइटम हो, उसकी पावर जाएगी पार्लियामेंट के पास, यानी कि केंद्र सरकार के पास। इसके अलावा कुछ कुछ केसेस में, जैसे कि आर्टिकल 249 है, power of parliament to legislate on the state list in the interest of nation, national interest में, तो राज्यसभा अगर एक रेजोल्यूशन पास करेगी तो नेशनल इंटरेस्ट में पार्लियामेंट के पास अधिकार आ जाएंगे राज्यों के लिस्ट के ऊपर भी लेजिस्लेट करने की। इसके अलावा पावर्स हैं आर्टिकल 251 में, अगर समझ लीजिए Concurrent List में, Concurrent List में आपने देखा कि दोनों के पास पावर है, तो इसने भी लॉ बनाया और इसने भी लॉ बनाया, अगर दोनों के लॉ में इनकंसिस्टेंसी है तो अल्टीमेटली पार्लियामेंट का लॉ प्रिवेल करेगा। इसके अलावा आर्टिकल 252, आर्टिकल 253 में भी पार्लियामेंट को पावर दिया गया है, अगर दो से ज्यादा राज्य अपना पावर को रिलिंक्विश करेंगे तो केंद्र सरकार के पास पावर चला जाएगा। 253 में अगर कोई इंटरनेशनल अग्रीमेंट है और उस इंटरनेशनल अग्रीमेंट को फुलफिल करने के लिए केंद्र सरकार कोई लॉ लाएगी किसी भी सब्जेक्ट पे, from any particular list, central list, state list, concurrent list, whatever list it is, अगर वो इंटरनेशनल अग्रीमेंट को फुलफिल करने के लिए ला रहे हैं then it is quite valid. तो इससे आपको पता चल रहा होगा कि हमारे देश में ऑलरेडी एक फेडरल पावर डिस्पैरिटी जरूर है, यानी कि फेडरल फेडरेशन की तरफ, यानी सेंटर की तरफ बहुत ज्यादा पावर ऑलरेडी है। ठीक है, अब ये तो पहले से ही प्रॉब्लम चल रही है, इसके ऊपर बहुत सारी कमेटीज, कमीशंस भी आई, जैसे पहले राजमन्नार कमीशन आया, या आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन आया, सरकारिया कमीशन, पंछी कमीशन, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर, इसके ऊपर स्टडी की हुई है, Centre स्टेट रिलेशंस को सुधारने के लिए बहुत सारे रिकमेंडेशन दिए हुए हैं। ठीक है, तो ये तो एस्टेब्लिश फैक्ट है। अब आप बोलोगे सर कुछ नया बताओ, I already know this. ठीक है, अब इस पावर को यूज करते हुए सेंटर ने बहुत सारे लॉ बनाए। यहां पे कुछ एग्जांपल आपको दिखा रहा हूं, जैसे कि देखिए स्ट्रीट वेंडर्स एक्ट है, unorganised sector, unorganised workers social security act है, जैसे मनरेगा एक्ट है। इन सभी एक्ट्स का पावर एक्चुअली State list के पास है। आप यहाँ पे देख सकते हो State list की एंट्री 26, State list की अगेन एंट्री 26, एंट्री 27, 11th शेड्यूल यानी कि पंचायत का पावर आपको म्युनिसिपैलिटी का पावर केंद्र के लॉ से हो रहा है। ये सारी चीजें बहुत सारे उदाहरण मैं आपको दे सकता हूँ, बहुत ही लंबी लिस्ट है, इनफैक्ट बहुत लंबी लिस्ट है। ये central laws on state subject बहुत सारी चीजें बन चुकी हैं, यानी कि केंद्र सरकार का दबदबा बहुत है, सेंटर इज ऑल पावरफुल। लेकिन अब आर्गुमेंट क्या है सर, क्यों बदलने की जरूरत है, why do we need to change? आपको लग रहा होगा क्यों चेंज करना है। देखिए कुछ सिंपल प्लेन रीजंस तो होंगे होंगे, जैसे एक तो हो जाएगा भैया डिसेंट्रलाइजेशन प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी, यानी कि जिसका काम जो है वो करो ना, है ना, कि अगर तीन लेवल की सरकारें बनी है, national level, state level, local level, तो लोकल लेवल का काम लोकल लेवल पे होना चाहिए, केंद्र को उसके अंदर दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए। राज्य लेवल पे है तो राज्य काम करे और राज्य सरकार लोकल लेवल पे ना दखलंदाजी करे, that is the principle of subsidiarity, right. तो डिसेंट्रलाइजेशन और प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग आजकल कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करें तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में जैसे पावर डिवॉल्व करने की जरूरत है और साथ ही साथ पिछले, मैं कहूंगा पिछले कुछ दशकों से नई फेडरल इंपल्सेस आई हो, जिस तरह से टेक्नोलॉजी का एवोल्यूशन हो रहा है, जिस तरह से नई चीजें आ रही है, वहां पे States ज्यादा से ज्यादा पावर, ज्यादा से ज्यादा ऑटोनॉमी की डिमांड भी कर रहे हैं। और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा इंसिडेंट भी हुआ हम सभी के साथ, हम सभी ने एक्सपीरियंस किया pandemic. So we do have some lessons from pandemic. देखिए पैंडेमिक में हम लोगों ने देखा कि जो जिस वर्ल्ड में हम लोग रह रहे हैं, it is actually the VUCA world. VUCA world मतलब क्या है? वुका वर्ल्ड मतलब है वोलेटाइल, वी से वोलेटाइल, यू से अनसर्टन वर्ल्ड, सी से कॉम्प्लेक्स वर्ल्ड, ए से ambiguous world. So we are living in a volatile, uncertain, complex and very ambiguous world. और इस पर्टिकुलर सिनेरियो में डिसेंट्रलाइजेशन बहुत जरूरी होती है। हम लोगों ने एक्सपीरियंस किया इस चीज को, जैसे Union list में इंटरस्टेट माइग्रेशन, क्वारंटीन के इश्यूज थे, एंट्री 81, लेकिन इसको अल्टीमेटली इंप्लीमेंट कौन कर रहा था? State, local government. State list में public order, police, public health, ये सारी चीजें इन्वॉल्व थी। Concurrent list में सोशल सिक्योरिटी, इंश्योरेंस, एम्प्लॉयमेंट, सभी चीजों के ऊपर इंपैक्ट जरूर हुआ। तो कहीं ना कहीं जिस तरह के बदलाव हो रहे हैं, जिस तरह के नए चैलेंजेस आ रहे हैं आज के वर्ल्ड में, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के वर्ल्ड में, तो कहीं ना कहीं एक केस जरूर बनता है कि हमें Seventh Schedule में कुछ ना कुछ बदलाव करने की जरूरत है। तो होपफुली मैंने एक कंपेलिंग केस यहाँ पे आपके सामने प्रोवाइड कर दिया है कि जो ब्रिटिश काल से चल रहा था या फिर जिस जिस चीज को हम लोगों ने ब्रिटिश इंस्पिरेशन से बनाया था, तीन लिस्ट, उन लिस्ट में कहीं ना कहीं अभी 75 साल के बाद एक बदलाव लाने की जरूरत है, इजंट it? अब बदलाव अगर लाने की जरूरत है तो कैसा बदलाव लाना है? यहाँ पे रिपोर्ट में कुछ कुछ सजेशन दी गई कि हम लोग कुछ चीजें डिलीट कर सकते हैं, कुछ चीजें मॉडिफाई कर सकते हैं। जो रिडंडेंट चीजें, बेसिकली रिडंडेंट का मतलब है उनकी लैंग्वेज या फिर उनका इंपॉर्टेंस काफी रिडंडेंट बन चुका है, वो हमारे लिए ज्यादा जरूरी नहीं। जैसे कि entry 31 in state list, inns and inn keepers, treasure trove, right, money lending से जुड़ी हुई चीजें, राइट, या फिर आपकी एक और टर्म है यहाँ पे वर्ड टेलीग्राफ, टेलीग्राफ है एंट्री 31 लिस्ट 1 में। अब टेलीग्राफ तार तो हम लोग ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो टेलीग्राफ रिडंडेंट हो चुका है। या फिर एंट्री 34 है court of wards for princely state, क्या ये, राइट? <laughs> तो इसको डिलीट या फिर इसको मॉडिफाई करने की बात की गई। यानी कि सबसे पहली चीज, जो भी रिडंडेंट चीजें हैं उन्हें आप हटा सकते हो, एक चीज। दूसरा है जहां पे भी मॉडिफिकेशन की जरूरत है उस मॉडिफिकेशन को लाना चाहिए एनालाइज करके, कुछ सवाल उठा के, जहां पे यहां पे बात की गई है there are certain modifications needed, specially Indian policy makers को सवाल उठाने चाहिए कि क्या हमारे लिस्ट्स में लैंग्वेज सही है, क्या इनका महत्व अभी बदल चुका है या फिर क्या उनका डेफिनेशन अभी बदला है। जैसे पहले एंट्री फोर में जो है लिस्ट टू में बॉर्स्टल इंस्टीट्यूशन इस्तेमाल किया था, बॉर्स्टल इंस्टीट्यूशन यानी कि ब्रिटिश टर्म है, अभी हमें कहीं ना कहीं उसको बदलने की जरूरत है, जुवेनाइल डिटेंशन सेंटर बदलने की जरूरत है। क्या हमें अलग अलग एंट्रीज की जरूरत है, बेटिंग, गैम्बलिंग, लॉटरीज से जुड़ा हुआ चीज, जहां पे आपकी एंट्री 25 जो है State list में गैस एंड गैस वर्क्स है, क्या इसमें हमें बदलाव लाने की जरूरत है? इसके अलावा जो लैंग्वेज है कुछ कुछ आइटम्स की, जैसे टर्म इस्तेमाल किया जाता है लूनसी, पागलपन, मेंटल डेफिशिएंसी, राइट, ये मैं कहूंगा they have become decade old words, in fact discriminating words बन जाएंगे। इनको अच्छा होगा कि हम लोग रिप्लेस करेंगे with the term mental health care, isn't it? बिल्कुल, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं जिन्हें जहां पे मॉडिफिकेशन करने की जरूरत है, बहुत सारी चीजें हैं जहां पे डिलीट करने की जरूरत है या फिर बदलाव लाने की जरूरत है, साथ ही साथ बहुत सारी नई चीजें लाने की जरूरत है। अब ये तो कॉमन सेंस मुझे बता रहा है, मुझे मेरा कॉमन सेंस मुझे क्या बता रहा है कि यार जैसे हम लोग हर दिन मतलब रोजमर्रा के लाइफ में every alternate day chat GPT की बात करता हूँ ना, मैं चैट जीपीटी की बात करता हूँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करता हूँ, इंटरनेट ऑफ थिंग्स की बात करता हूँ, नई नई चीजें आ चुकी है ना, तो क्या ये मेरे लिस्ट में है? नहीं है। तो कहीं ना कहीं बदलाव आना है, नई चीजें लाने की जरूरत है। What new things are needed, जैसे कि डिजास्टर मैनेजमेंट, पूरा हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट का एक्ट आ चुका है, तो डिजास्टर मैनेजमेंट के प्रति कुछ ना कुछ एंट्री की जरूरत है। इनफैक्ट जो पैंडेमिक हम लोगों ने देखा, तो पैंडेमिक का भी एक सेपरेट एंट्री किया जा सकता है, रिपोर्ट बताती है। जो नई टेक्नोलॉजीज इवॉल्व हो रही है, gene editing, artificial intelligence, distributed ledger technology, blockchain technology, consumer protection, environment protection, IPR, intellectual property rights, इन सभी चीजों को हमारे Seventh Schedule में लाने की जरूरत है। तो एक कंसेंसस बेस्ड चेंज की जरूरत है, इजंट इट? इसके अलावा एक और चीज यहां पे सजेशन है, एक और सजेशन है कि कंडीशन अप्लाई होनी चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया, ऑफ कोर्स जब ये चीज बदलेगी तब भी आर्टिकल 249, आर्टिकल 248, 251, 252, 253, ये सारे आर्टिकल्स तो है ही है जहां पे सेंटर का अपर हैंड है, right, centre has upper hand, ये हमें पता है। अब इस सेंटर के अपर हैंड को थोड़ा सा रिड्यूस करने के लिए या फिर कंसेंसस बेस्ड वर्क करने के लिए कुछ कंडीशंस अप्लाई होनी चाहिए, ये बताते हैं। जैसे फॉर फॉर इंस्टेंस, अगर यूनियन गवर्नमेंट यूनियन गवर्नमेंट किसी चीज का इस्तेमाल कर रही है, जैसे आर्टिकल 253 का इस्तेमाल कर रही है, मतलब इंटरनेशनल अग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए कोई लॉ लाने की बात कर रही है और वो लॉ या फिर वो आइटम राज्य सरकारों के साथ है, तो वहां पे कंसेंसस बिल्ड करें या फिर पहले इंट्रोडक्शन से पहले एक इफेक्टिव कंसल्टेशन करें राज्यों के साथ कि केंद्र सरकार इस तरह की करने की सोच रही है। इसके अलावा एक और कंडीशन जो बताती है ये पर्टिकुलर रिपोर्ट कि अगर केंद्र सरकार लॉ लेकर भी आएगी ना, तो उसके बाद राज्यों के पास फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, राज्यों के पास फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि even the central law it can be brought with the local conditions, specially trade union से जुड़ी हुई चीजें, प्रोविडेंट फंड से जुड़ी हुई, सोशल सिक्योरिटी से जुड़ी हुई चीजें, ये सारी चीजें राज्यों के पास ज्यादा पावर होनी चाहिए कि लोकल कंडीशन के हिसाब से वो उसकी इंप्लीमेंटेशन करे। तो दीज कंडीशंस मस्ट अप्लाई, ये भी बताया, राइट। तो होपफुली जिस सवाल के साथ हमने डिस्कशन शुरू की थी उसके प्रति आपको काफी अच्छा फॉर्डर भी मिल चुका है, एक आइडिया भी मिल चुकी है। तो अभी क्या लग रहा है आपको, क्या हमें Seventh Schedule में बदलाव लाने की जरूरत है? Do let me know in the comment section और उस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा कि क्या चेंजेस आनी चाहिए। ध्यान रखना है, कुछ चीजें डिलीट करने की जरूरत है, कुछ चीजें मॉडिफाई करने की जरूरत है, कुछ चीजें नई ऐड करने की जरूरत है, plus some conditions apply specially for the central government, right. तो यही था ultimate conclusion of this particular discussion. I hope that you have liked this discussion. Do comment and let me know, do we need to change the seventh schedule? और जाने से पहले आप सभी को ध्यान रखना है, छोटा सा नोटिस है, जो भी UPSC सिविल सर्विस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, UPSC सिविल सर्विसेज के आकांक्षी हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। फर्स्ट ऑफ अ काइंड हमारा प्रोग्राम शुरू हो रहा है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू, यानी कि studyiq प्रीलिम्स से लेकर आपके इंटरव्यू तक आपके साथ रहेगा। 2024 के लिए प्रोग्राम बन रहा है। जो भी 2024 का प्रीलिम्स क्लियर करेगा, ऑल एक्सपेंसेस आपकी मेंस की प्रिपरेशन करा देंगे studyiq इटसेल्फ। इसका बैच 1 शुरू हो रहा है 25 मार्च से, तो जल्द से जल्द ज्वाइन करें। अगर आपको डिस्काउंटेड चाहिए, सबसे ज्यादा डिस्काउंट चाहिए, तो do use my code Rahul live. जब भी आप चेकआउट करोगे, चेकआउट में कूपन कोड डालना है राहुल लाइव, आपको डिस्काउंटेड प्राइस मिलेगा। तो जल्दी मिलते हैं क्लास में। See you in the class and thank you for watching this video. जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।